तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने mobile को लेफ़्ट हैंड साइड का कैसे बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फ्रेंड्स, नेटवर्क, बैटरी परसेंटेज और नेटवर्क यहाँ पे लेफ़्ट साइड में दिख रहा है, लेकिन आपके mobile में इस साइड में दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं आपको एक ऐप को ओपन करके भी दिखा देता हूँ। तो मैं फ़्लिपकार्ट को यहाँ पे ओपन करता हूँ और फ़्लिपकार्ट का जो इंटरफेस है वो भी यहाँ पे लेफ़्ट हैंड साइड से हो गया है। यानी कि दोस्तों अगर आप लेफ़्ट हैंड से ज़्यादा काम करते हैं या आपकी आदत है लेफ़्ट हैंड से कोई भी काम करने की, तो आप अपने mobile को लेफ़्ट हैंड साइड का बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फ़्लिपकार्ट को मैंने अभी ओपन किया है और यहाँ पे देखिए आपके mobile में फ़्लिपकार्ट का लोगो इस साइड में नहीं दिखा रहा, इस साइड लेफ़्ट हैंड साइड में दिखा रहा होगा, लेकिन मैंने जब इसे लेफ़्ट हैंड साइड का बना दिया है तो इस साइड दिखा रहा है। और यहाँ पे मैं आपको शॉप्सी को भी ओपन करके दिखा देता हूँ। तो चलिए शॉप्सी को यहाँ मैं ओपन, मैंने यहाँ पे शॉप्सी को ओपन किया है और शॉप्सी का भी इंटरफेस यहाँ पे उल्टा हो चुका है, यानी कि आपका अकाउंट यहाँ पे दिखाएगा और होम इस साइड होता है, यहाँ पे दिखा रहा है।
ये देखिए फ्रेंड करता हूँ।
तो यहाँ पे शॉप्सी भी उल्टा हो चुका है। तो ये सब कैसे करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। तो आप वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई चार्ज नहीं जाता, क्योंकि आप वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, आप काफ़ी वीडियो देख रहे हैं मेरे, लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की और भी ट्रिक देखने के लिए, और कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर आपका mobile लेफ़्ट हैंड साइड का हो जाता है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये पहले जैसा मेरे पास mobile था वैसा ही है। यहाँ पे देखिए शॉप्सी इस साइड दिख रहा है और यहाँ पे सब राइट हैंड साइड के हिसाब से मेरा mobile चल रहा है। और लेफ़्ट हैंड से चलाने के लिए आपको अपनी mobile की सेटिंग में जाना होगा। तो mobile की सेटिंग में चले जाते हैं और यहाँ पे फ्रेंड्स सेटिंग में आने के बाद आपको सबसे नीचे, मेरे पास सैमसंग A30s mobile है ये, और आपके पास अगर सैमसंग का कोई भी mobile है या MI का, वीवो, ओप्पो, कोई भी mobile हो फ्रेंड्स, आपको अपने mobile में अबाउट फ़ोन में जाना है। ये अबाउट फ़ोन है और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिख जाएगा सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन। सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में जैसे ही आप जाएंगे यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बिल्ड नंबर देखना है, आप इसे सर्च भी कर सकते हैं। बिल्ड नंबर को यहाँ पे देखना है और यहाँ पे 3 7 से 8 बार क्लिक करना है। तो यहाँ पे कर देंगे 7 से 8 बार क्लिक बिल्ड नंबर को, 1 2 3 4 5 6 7 8, और यहाँ पे फ्रेंड्स 7 बार आपने क्लिक किया और उसके बाद आपका डेवलपर ऑप्शन, यहाँ पे जो डेवलपर ऑप्शन का मोड होता है वो ऑन हो जाएगा, यानी कि एक नई सेटिंग ओपन हो जाएगी।
तो उस सेटिंग को फ्रेंड्स ऑन करने के लिए हमें बिल्ड नंबर पे 7 बार क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे हमें ढूंढना पड़ेगा उस सेटिंग को, यानी कि डेवलपर ऑप्शन को। तो एक बार फिर सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे फ्रेंड्स नीचे आप देख लेंगे जहाँ भी आपको डेवलपर ऑप्शन दिख जाएगा। तो ये सबसे नीचे यहाँ पे है डेवलपर ऑप्शन, यहाँ पे इस पे एक बार क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक सेटिंग को ऑन करना है बस, और आपका mobile भी लेफ़्ट हैंड साइड वाला हो जाएगा। तो वो सेटिंग क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ अभी यहाँ पे। और यहाँ पे फ्रेंड्स वो सेटिंग आ चुकी है। ऐसी ही सेटिंग आपके mobile में भी आएगी, फोर्स RTL layout direction. और फ्रेंड्स इसको सिर्फ ऑन करना है, तो वो यहाँ पे मैं अभी आपको ऑन करके दिखा देता हूँ और हैंड टू हैंड आप देखना मेरा mobile लेफ़्ट हैंड साइड का हो जाएगा। तो मैं इसको ऑन कर देता हूँ, फोर्स RTL layout direction, इसको यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो इस साइड था वो इस साइड आ गया, यानी इस साइड वाला जो था वो इस साइड आ गया है। ये ऑन मैंने इस साइड से किया था, अब इस साइड हो गया है। यानी कि अब आप लेफ़्ट हैंड से अगर इसे यूज़ करेंगे तो आसानी से ऐसे पकड़ कर इस फ़ोन को अच्छे से यूज़ कर पाएंगे अपने लेफ़्ट हैंड साइड से। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो यार लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि आप लोग वीडियो काफ़ी पसंद कर रहे हैं और देख भी रहे हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। कोई फ्रेंड्स खर्चा नहीं होता, कोई किसी प्रकार का दिक्कत या नुकसान नहीं होता चैनल कर सब्सक्राइब करने से, फ्री में सब्सक्राइब होता है और आपके पास वीडियो की इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती है। तो इसलिए वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।